नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सुखाड़ की आशंका, निपटने की तैयारी में जुटी सरकार। Jharkhand में मानसून सक्रिय है, लेकिन क्या Jharkhand में हो रही बारिश पर्याप्त है? मानसून के बाद से राज्य के जिलों में हो रही आंशिक बारिश ने यह सवाल न केवल Jharkhand के आम लोगों के मन में घर बनाया, बल्कि अधिकारियों को भी सोचने पर विवश कर दिया है। बता दें, केंद्रीय बागवानी आयुक्त डॉक्टर प्रभात कुमार Jharkhand में खरीफ की बुआई की प्रगति की समीक्षा के साथ साथ सूखे से निपटने की तैयारी की समीक्षा की और कहा है कि पर्यावरण में होने वाले बदलाव चिंता का कारण है। उन्होंने जानकारी देते हुए कहा है कि पर्यावरण में हो रहे इस बदलाव का सीधा असर Jharkhand के कृषि पर पड़ रहा है। ऐसे में अगर मौसम प्रतिकूल रहता है तो कृषि प्रभावित होगी, जिससे किसान और देश प्रभावित होगा। साथ ही उनका कहना है कि आने वाले 20 से 25 जुलाई तक ही स्थिति स्पष्ट हो जाएगी कि मानसून की स्थिति क्या है। साथ ही उन्होंने जानकारी देते हुए बताया है कि श्री अन्न योजना पर केंद्र और राज्य दोनों सरकार काम कर रही है। ऐसे में यह योजना सुखाड़ की स्थिति में विकल्प के रूप में लागू की जाएगी। Jharkhand के पारा शिक्षकों की समस्या का समाधान आज तक नहीं। Jharkhand में लगभग बासठ हजार शिक्षक कार्यरत है। पारा शिक्षकों की समस्या का समाधान आज तक नहीं हुआ। कई सरकारें आई गई, इनसे वादा किया गया, लेकिन समस्याओं का समाधान नहीं किया गया। Jharkhand के पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो पारा शिक्षकों के लिए कुछ काम किए और कुछ आश्वासन भी दिए, लेकिन मूल समस्या का समाधान नहीं हो पाया। इसे लेकर आए दिन पारा शिक्षक धरना प्रदर्शन और आंदोलन करते रहते हैं। अपनी मांगों को लेकर कई बार पारा शिक्षकों ने स्ट्राइक भी की और लाठियां भी खाई। रघुवर सरकार के कार्यकाल में पारा शिक्षकों को समय पर मानदेय नहीं मिलता था। दो से तीन महीने में एक बार या दो से तीन महीने काम करने के बाद एक महीने का मानदेय दिया जाता था। पारा शिक्षकों में मानदेय नहीं बढ़ने पर आक्रोश है। पारा शिक्षकों मानदेय बढ़ाने की मांग करते रहते हैं। हाल के दिनों में मुख्यमंत्री आवास घेराव के लिए भी निकले थे, लेकिन मोराबादी में उन्हें रोक दिया गया था। तेरहवीं जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप छत्तीसगढ़ को हराकर Jharkhand फाइनल में। 27 जून से 7 जुलाई 2023 तक राउरकेला में आयोजित तेरहवीं हॉकी इंडिया जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप के सेमीफाइनल मुकाबले में Jharkhand ने छत्तीसगढ़ को तीन जीरो से पराजित कर फाइनल में प्रवेश किया है। Jharkhand का फाइनल मुकाबला शुक्रवार को मध्य प्रदेश से होगा। बता दें, Jharkhand टीम की ओर से इस मैच में पहला गोल बालो होरो ने नौवें और दूसरा गोल चौवनवें मिनट में तथा तीसरा गोल निक्की कुल्लू ने पचपनवें मिनट में किया। तीनों गोल पेनाल्टी कॉर्नर में हुए। Jharkhand टीम की ओर से दो गोल करने वाली बालो होरो को प्लेयर ऑफ the match घोषित किया गया। वहीं Jharkhand टीम के फाइनल में पहुंचने पर हॉकी इंडिया के महासचिव सह हॉकी Jharkhand के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह, खेल निदेशक सरोजनी लकड़ा ने शुभकामनाएं दी हैं।
Jharkhand में भारी बारिश का अलर्ट जारी। राजधानी Ranchi समेत Jharkhand के विभिन्न हिस्सों में पिछले 24 घंटों के दौरान मानसून कुछ कमजोर रहा। राजधानी समेत कुछ जगहों पर बारिश हुई। सबसे अधिक बारिश पूर्वी सिंहभूम के चाकुलिया में बयालीस पॉइंट चार मिलीमीटर हुई, जबकि राजधानी समेत राज्य के अधिकांश हिस्सों में हल्की बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में मानसून अभी सक्रिय रहेगा। अगले 24 घंटे के दौरान भी पूरे राज्य में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होने की संभावना है। बता दें, राज्य के दक्षिणी हिस्से में कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना व्यक्त की गई। वहीं पिछले 24 घंटे की बारिश होने से राज्य में वर्षपात में कमी 40 फीसदी है। पूरे राज्य में 1 जून से अब तक 148.3 मिलीमीटर बारिश हुई है, जबकि सामान्य रूप से इस अवधि में 246.2 मिलीमीटर बारिश होती है। खूंटी जिला में 14 जुलाई से चलेगा प्रोजेक्ट रेल, बच्चों को बेहतर शिक्षा। खूंटी जिले में बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए प्रोजेक्ट रेल की शुरुआत की जाएगी। प्रोजेक्ट रेल खूंटी प्रखंड के चयनित 14 माध्यमिक और प्रत्येक प्रखंड से दो दो माध्यमिक और उच्च विद्यालय में चलाया जाएगा। इसकी शुरुआत 14 जुलाई से की जाएगी। चयनित स्कूलों के शिक्षकों को 8 जुलाई को प्रशिक्षण दिया जाएगा। यह जानकारी उपायुक्त शशि रंजन ने गुरुवार को शिक्षा विभाग की बैठक में दिया। उन्होंने कहा है कि प्रोजेक्ट के तहत चयनित विद्यालयों में गणित, विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान का पढ़ाए गए सिलेबस के अनुसार वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के आधार पर साप्ताहिक जांच की जाएगी, जिससे बच्चों के अधिगम स्तर एवं उनमें दिन प्रतिदिन हुए प्रगति का आकलन किया जा सकेगा। Hemant सरकार को बाईसवें मंत्री का इंतजार। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को सत्ता संभालने साढ़े तीन साल पूरे हो गए हैं, लेकिन इस साढ़े तीन वर्षों में मुख्यमंत्री अपने मंत्रिमंडल को पूरा भर नहीं पाए हैं। संवैधानिक प्रावधान के अनुसार इक्यासी विधानसभा सीट वाले Jharkhand में मुख्यमंत्री लगातार कुल बारह मंत्री बनाए जा सकते हैं, लेकिन 2019 के दिसंबर में हेमंत सोरेन के मुख्यमंत्री बनने के बाद से मंत्री का एक पद लगातार खाली है। इससे पहले रघुवर दास ने भी मंत्रिमंडल का एक सीट पाँच साल तक खाली ही रखा था। यह और बात है कि तब आज के सत्ताधारी दल इसे असंवैधानिक बताते हुए भाजपा सरकार पर हमला बोलते थे और आज इसे मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार बताते हैं। राज्य ग्रामीण रोजगार गारंटी परिषद की बैठक, केंद्र पर पैसा समय पर नहीं मुहैया कराने का आरोप। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्र सरकार पर मनरेगा के तहत लाभुकों को मिलने वाली राशि समय पर उपलब्ध नहीं कराने का आरोप लगाया है। Jharkhand मंत्रालय में ग्रामीण रोजगार गारंटी परिषद की समीक्षा करते हुए मुख्यमंत्री ने इस दौरान विभाग के द्वारा सौंपी गई रिपोर्ट के बाद मीडियाकर्मी से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने पर विशेष ध्यान दे रही है। इसके तहत मनरेगा से जुड़ी योजनाएं Jharkhand के लिए काफ़ी मायने रखती है, मगर विडंबना यह है कि केंद्र सरकार के द्वारा समय से राज्य सरकार को राशि उपलब्ध नहीं कराई जाती, जिस वजह से लाभुकों को पैसा समय पर नहीं मिल पाते। उन्होंने इस मामले को 12 जुलाई को होने वाली नीति आयोग की बैठक में उठाने की बात कही है।
मध्य प्रदेश की घटना के विरोध में आदिवासी संगठनों का विरोध। दो दिन पहले मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के एक विधायक प्रतिनिधि द्वारा आदिवासी युवक पर पेशाब करने की घटना का Jharkhand में लगातार विरोध हो रहा है। गुरुवार को Ranchi में खराब मौसम के बावजूद केंद्रीय सरना संघर्ष समिति से जुड़े लोगों ने आक्रोश मार्च निकाला तो Jharkhand कांग्रेस के आदिवासी विभाग के कार्यकर्ताओं ने शिवराज सिंह चौहान का पुतला भी फूका। प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की के नेतृत्व में झंडा बैनर लेकर निकले कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने मध्य प्रदेश की घटना की तीव्र निंदा करते हुए कहा है कि भारतीय जनता पार्टी के आदिवासी पिछड़े और दलित लोगों के प्रति सोच को दर्शाता है। Jharkhand के रोजगार सेवक अनिश्चितकालीन हड़ताल पर। Jharkhand कृषि विभाग की एक चिट्ठी ने रोजगार सेवकों के लिए मुसीबत खड़ी कर दी है। कल तक चौबीस सौ रुपये ग्रेड पे पाने वाले रोजगार सेवक सरकार की चिट्ठी जारी होते ही 2000 ग्रेड पे पर वेतन उठाने को मजबूर हो गए। नाराज रोजगार सेवक अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। बता दें, Jharkhand सरकार के कृषि विभाग की एक अजीबोगरीब चिट्ठी ने राज्य के जनसेवकों को सड़क पर उतरने को मजबूर कर दिया। चिट्ठी से नाराज जनसेवक अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। मामला ग्रेड पे से जुड़ा हुआ है। दरअसल कृषि विभाग ने 12 वर्षों से सेवारत राज्य के जनसेवकों को टाइम बाउंड प्रमोशन देने के बजाय उनके ग्रेड पे को ही कम कर दिया है। कल तक 2400 ग्रेड पे पाने वाले जनसेवकों को सरकार के इस चिट्ठी से 2000 ग्रेड पे पर ला दिया है। माओवादी रीजनल कमांडर का सहयोगी राजू कुमार गिरफ्तार। Jharkhand के लोहरदगा में भाकपा माओवादी के रीजनल कमांडर और 15 लाख के इनामी रविंद्र गांझू के सहयोगी राजू कुमार को गिरफ्तार कर लिया गया है। राजू पर गांझू के पैसे को अलग अलग व्यवसाय में लगाने का भी आरोप है। एनआईए की टीम ने गुरुवार को कुड्डू बाजार से उसे धर दबोचा है। टीम आरोपित को अपने साथ Ranchi ले गई है, जहां पर उससे पूछताछ की जा रही है। हालांकि इस बारे में कोई भी कुछ कह नहीं रहा है। धनबाद के तोपचांची में नक्सलियों का खौफ, सैंतालीस दिनों से सड़क निर्माण कार्य बंद। Jharkhand के धनबाद के नक्सल क्षेत्र टुंडी तोपचांची क्षेत्र में सैंतालीस दिनों से सड़क निर्माण का काम बंद है। नक्सल के डर से ठेका एजेंसी काम करने से कतरा रही है। 20 मई को माओवादियों ने तोपचांची के बेलमी बिच्छी पहाड़ी स्थित चल रहे सड़क निर्माण कार्य में लगी मशीनों में आग लगा दी थी, जिसके बाद निर्माण कार्य में जुटी कंपनी सीओ सिंह का काम बंद है। ग्रामीण कार्य विभाग के कार्यपालक अभियंता मनोज कुमार ने गुरुवार को बताया कि जिला प्रशासन ने सुरक्षा मुहैया कराने का आश्वासन मिला है। सुरक्षा मिलते ही काम शुरू किया जाएगा। Cm Hemant का चुआ और छोटे झरनों की जियो मैपिंग पर जोर। Jharkhand राज्य ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना परिषद की बैठक की अध्यक्षता करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य सरकार का ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने पर विशेष जोर है। इस लिहाज से मनरेगा से जुड़ी योजनाएं Jharkhand के लिए काफ़ी मायने रखती है। इस योजनाओं में पारदर्शिता बनाए रखने के लिए इसकी मजबूत निगरानी होनी चाहिए। उन्होंने उपाध्यक्ष की अध्यक्षता में इस परिषद की बैठक हर तीन माह में आयोजित कराने का निर्देश अधिकारियों को दिया, ताकि तमाम योजनाओं की नियमित और विस्तार से समीक्षा हो सके।
पाँच लाख के इनामी नक्सली को मार गिराने वाले कुड्डू थाना प्रभारी समेत तीन को मिला सम्मान। लोहरदगा जिला अंतर्गत बगड़ू थाना क्षेत्र के कोरगो में माओवादियों के साथ हुए मुठभेड़ में बेहतर पुलिसिया मैनेजमेंट तथा पाँच लाख के इनामी नक्सली को मार गिराने वाले कुड्डू थाना प्रभारी विश्वजीत कुमार सिंह को डीजीपी डिस्क से सम्मानित किया गया। इसके अलावा पुलिस अधीक्षक आर रामकुमार और अभियान पुलिस अधीक्षक दीपक कुमार पांडे को डीजीपी अजय कुमार सिंह ने सम्मानित किया। बता दें, विश्वजीत कुमार सिंह कोरगो में पुलिस नक्सली मुठभेड़ के दौरान बगड़ू थाना के थाना प्रभारी के रूप में कार्यरत थे। पुलिस अधीक्षक आर राम कुमार को सूचना मिली कि बगड़ू थाना क्षेत्र के कोरगो में माओवादी का जमावड़ा लगा हुआ है। Cm Hemant के बयान पर राज्य के फार्मासिस्ट धरना पर बैठे। अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन के बैनर तले राज्य भर के फार्मासिस्ट ने राजभवन के समक्ष गुरुवार को एक दिवसीय धरना दिया। अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन Ranchi के अध्यक्ष कृष्णा कुमार ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उनतीस जून को एक बयान में कहा था कि अब पढ़े लिखे युवा भी दवा दुकान खोल सकते हैं। राज्य में दवा दुकान खोलने के लिए अब फार्मासिस्ट डिग्री की जरूरत नहीं है। आज हम उसी बयान का विरोध करने के लिए यहाँ धरना पर बैठे हैं। कहा कि अगर सीएम अपना बयान वापस नहीं लेते तो यह प्रदर्शन लंबा चलेगा। उन्होंने कहा है कि फार्मेसी प्रैक्टिकल रेगुलेशन 2015 के तहत यह गलत बयानी है। नीति आयोग की टीम का Jharkhand दौरा 12 जुलाई को बैठक। नीति आयोग की टीम 11 जुलाई को Jharkhand के दौरे पर आएगी और राज्य में चल रही केंद्रीय योजनाओं की समीक्षा करेगी। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार नीति आयोग की टीम 12 जुलाई को प्रोजेक्ट भवन में बैठक करेगी, जिसमें केंद्र प्रायोजित योजनाओं की स्थिति की समीक्षा की जाएगी। बता दें, 12 जुलाई को Jharkhand मंत्रालय में दिन के साढ़े बारह बजे से केंद्रीय योजनाओं की समीक्षा नीति आयोग की टीम के द्वारा की जाएगी। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर विनोद कुमार पॉल के नेतृत्व में छह सदस्यीय टीम 12 जुलाई को साढ़े बारह बजे प्रोजेक्ट भवन सभागार में राज्य के आला अधिकारियों के साथ बैठक करेगी। नीति आयोग की इस टीम में वरीय सलाहकार Neeraj Sinha, doctor Ashok A Sonu Son Kusre, doctor Thyagaraju, Naman Agarwal और एस जी शिंदे शामिल हैं। धन्यवाद।